मैं हूँ अंतिमा, आप देख रहे हैं मुझे दव इंडो पर पूरी दुनिया में कोरणर फैलाने के बाद अपनी विस्तारवादी निदी के लिए दुनिया की आँख की किरकरी बनते चीन के राश्रुपती सी जिन पिंग के बारे में अब एक बड़ी खबर आई है कि शी जिन पिंग का तक्ता पलट होने वाला है पूरी दुनिया पर जीन का प्रभुत्व कायम कर देश को सुपर पावर बनाने का सपना देख रहे से जिन पिंग को अब अपनी ही कुरसे संभालने के चिंता होने लगी है जिन पिंग को खत्रा है कि देश में कही राजनेतिक तक्ता पलट न हो जाए इसलिए उन्होंने इस बात को सुनिश्चित करने के लिए कड़े कदम उठाने सुरू कर दिये हैं कि पुलिस ऑफिसर, जजज और स्टेट सेक्योरिटी एजेंट की जवाब दही सिर्फ उनकी प् और देश के लिए फैले दुनिया भर के लोगों के गुस्से के लिए जिन पिंग जिम्मेदार हैं ये खबर कहां से आई है वो सोर्स ज्यादा महत्वपुन हैं दर असल ये दावा है ब्रिटिश न्यूजपेपर एक्सप्रेस का जिनका कहना है कि जिन पिंग को अपनी कु कुरसी छोड़नी पड़ सकती है क्योंकि चीन के नागरिक ही पूरी दुनिया में अपनी साख और देश के लिए फैले दुनिया भर के लोगों के गुस्से के लिए जिन पिंग जिम्मेदार हैं ये खबर कहां से आई है वो सोर्स ज्यादा महत्वपुन है दर असल ये को ठीक डंग से मैनिस नहीं किया है चीन के कोरोना का सच पूरी दुनिया से छुपाया था पिछले साल सितंबर से ही कोरोना फैलना सुरू हो गया था दूसरी ओर CCP यानी जीन की कमिनिस्ट पार्टी को यह फैसला इसलिए लेना पर सकता है क्योंकि वुहान वाइरस यानी को पूरी दुनिया खत्रे में है इसकी वजह से चीन पर पूरी दुनिया की नजरे टीडी हो चुकी है ऐसी आगे रिसर्च इंस्टिूट के सीनियर फेलो एंड्रियस फुल्डा का कहना है किसी को चीन के बाहर भी खत्रा है बाहर से लगता है कि CCP आफे हिस्पिर है लेकिन ऐसा नहीं है जिन्पिंग के कंट्रोल में आने से ताकत का केंद्री करन होने के बाद CCP में उतल पुतल सुरू हो गई है ऐसा आधिकारियों के खिलाफ बरती कारेवाई से समझा जा सकता है कि राजमेतिक केंद्र में इस्थानिय अधिकारियों को कंट्रोल करना और C के लिए वफादारी सुनिश्चित करना केंद्री के लिए मुश्किल हो गया है कुल मिलाकर पूरी दुनिया को खत्रे में डाल कर पूरी दुनिया में अपनी नंबर वन पोजिशन का सपना देख रहे जिन पिंक का खेल खत्म होता नजर आ रहा है हमारे सारी अब्डेट्स आप तक बिल्कूल सही वक्त पर पहुंचे इसके लिए आपको हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लेना है और बेल आइकन को भी प्रेस करना है ताकि कोई खबर, कोई किस्सा, कोई कहानी आपसे छूटेना और फिर मिलते हैं सुक्रिया